क्या आपने कभी मूली और मूली के पत्तों की चटनी खाई है? नहीं ना? ये चटनी जो है इतनी यम्मी और इतनी टेस्टी बनती है कि आप बार बार यही चटनी बनाकर खाएँगे। बाकी सारी चटनी जो है आप भूल जाएँगे। इसे बनाने के लिए जो है मैंने दो मूली ली है। दोनों मूली को जो है मैंने अच्छे से धो लिया है। धोकर उसे छील लूँगी। छीलने के बाद जो है इसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसी तरह जो है मैं दूसरी मूली को भी अच्छे से धोकर छील लूँगी और उसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। इसे काटने के बाद जो है इसे मैं जार में डाल दूँगी। और अब बारी आती है मूली के पत्तों की। मूली के पत्तों को भी जो है मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद जो है मैं इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी। काटने के बाद जो है मैं इसे डाल दूँगी जार में। जार में डालने के बाद फिर हम धनिया के डंठल को भी अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसे रफली चॉप करके इसमें डाल देंगे, क्योंकि धनिया के डंठल में जो है बहुत सारे फ्लेवर्स होते हैं तो आप लोग उसे फेंका ना करें, उसे आप किसी भी चटनी में जो है यूज़ कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन हरी मिर्ची को हाथ से तोड़कर, उसके बाद थोड़ा सा अदरक लिया है जिसे कि कद्दूकस करके हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, जिसे कि मैंने छील लिया है। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे इमली का पल्प। आप इमली का पल्प इसमें डालना ना भूलें। इमली का पल्प जो है इस चटनी को अच्छी सी खटास देगा, तो इमली का पल्प आप ज़रूर डालें। इसके साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच काला नमक और साथ ही साथ एक छोटा चम्मच जो है हम सफ़ेद नमक इसमें डालेंगे। इसके बाद हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। पीसने के बाद आप देख रहे हैं ये चटनी जो है कितनी ज़्यादा टेस्टी और कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है देखने में। इसके बाद आप इसे एंजॉय करें किसी भी पराठे या फिर किसी भी स्नैक के साथ। एक बार बनाकर आप ये चटनी ज़रूर ट्राई करें, आपको मज़ा आ जाएगा। उसके बाद आप सारी चटनी आप भूल जाएँगे, आप हमेशा जो है यही चटनी बनाकर खाना पसंद करेंगे। ये चटनी वाकई में इतनी ज़्यादा टेस्टी और इतनी ज़्यादा यम्मी बनती है, तो एक बार बनाकर आप ज़रूर ट्राई करें, आपको मज़ा आ जाएगा।